आज का एनटीपीसी का पेपर 5 अप्रैल 2016 को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी दिल से संबंधित नहीं है? इसका आंसर है डिप्थीरिया। जो बीमारी दिल से संबंधित है उनके नाम है एन्यूरिज्म, कार्डियोमायोपैथी और मायोकार्डियल रप्चर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु 35% की छूट पर छब्बीस हजार रुपए में बेची गई, यदि छूट 15% हो तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। जैसा आप साइड में देख रहे हैं, हम एमआरपी को 100 रुपए मान लेंगे। 35% डिस्काउंट देने के बाद उसका सेलिंग प्राइस हो जाएगा 65 यूनिट। 65 यूनिट बराबर हैं छब्बीस हजार रुपए के, एक यूनिट बराबर हो जाएगी छब्बीस हजार बटे पैंसठ। तो हमें फाइंड आउट करना है 85 का, क्योंकि इसमें दिया हुआ है यदि छूट 15% हो तो। तो 100 में से जब 15 माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा 85। तो 85 यूनिट बराबर हो जाएंगे छब्बीस हजार गुना पिचासी बटे पैंसठ। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा चौंतीस हजार रुपए। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यापारी बासमती चावल का 40 किलो का बैग एक सौ पच्चीस रुपए में तथा दूसरा 60 किलो का बैग डेढ़ सौ रुपए में खरीदता है। वह पूरे स्टॉक को 20% के लाभ पर बेचता है। उसका प्रति किलो विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। पहले हम total cost price find out कर लेंगे। टोटल कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए हम करेंगे 125 इंटू फोर्टी प्लस में 60 इंटू वन फिफ्टी। इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा हमारा फोर्टीन थाउजेंड रुपीज। ये हमारा टोटल कॉस्ट प्राइस हो गया। इस कॉस्ट प्राइस पे हमें 20% प्रॉफिट हुआ था, तो इसे फाइंड आउट करेंगे fourteen thousand into one hundred twenty by hundred equal to sixteen thousand eight hundred. अब हमें पूछा है प्रति किलो सेलिंग प्राइस कितना होगा। जो हमारा सेलिंग प्राइस आया था वो आया था सोलह हजार आठ सौ रुपए और जो टोटल क्वांटिटी का वेट है वो है हंड्रेड के जी। तो जब इनको कैंसिल आउट करेंगे तो आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी एट रुपीज। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत डैश में ब्रिटिश साम्राज्य के प्रत्यक्ष शासन के अधीन आ गया था। इसका आंसर है अठारह सौ अट्ठावन। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्या का एचसीएफ 6 तथा एलसीएम 108 है, यदि एक संख्या 12 है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए।
इसे फाइंड आउट करने के लिए सिंपल हमारा फॉर्मूला होता है H C F into L C M equal to first number into second number. इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारा सेकेंड नंबर आ जाएगा 54। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीटी किसका संक्षिप्त नाम है? आईसीटी की फुल फॉर्म होती है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है 3.6, 6.9 तथा 11.4 का फोर्थ प्रोपोर्शनल ज्ञात कीजिए। इसको फाइंड आउट करने के लिए 3.6 by 6.9 equal to 11.4 divided by x into 10। यहां से हम सिंपली इसको सॉल्व करके फाइंड आउट कर लेंगे वैल्यू। एक्स की वैल्यू आ गई हमारे यहां से 21.85, जिसे हम 21.9 लिख सकते हैं। इसका आंसर है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह हमें दिया गया है से संतुलित समीकरण प्राप्त करने हेतु हैश चिन्ह को गणितीय चिन्हों एडिशन, डिवीजन और सब्ट्रैक्शन से बदलने के लिए निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प चुनें। हम बाय ऑप्शन इसको चेक कर लेंगे। इसका आंसर है सी। जैसा आप साइड में देख रहे हैं 27 प्लस 15 माइनस 2, ये सब ब्रैकेट के अंदर है, डिवाइडेड 10 इक्वल टू 4। इसको सॉल्व करेंगे तो 4 इक्वल टू 4 आ जाएगा, तो ये इक्वेशन हमारी सेटिस्फाई हो जाएगी। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षारीय अल्कलाइन नहीं है? इसका आंसर है सल्फर। जो अल्कलाइन है वो है सोडियम, पोटेशियम और लिथियम। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि a plus two b equal to fifty five और a minus two b equal to minus thirteen है तो b का मान ज्ञात कीजिए। ये हमें दो इक्वेशन दी गई हैं, इनको सॉल्व करना है। जैसा आप साइड में देख रहे हैं टू बी से टू बी कैंसिल आउट हो जाएगा, two a equal to forty two, a की वैल्यू आ जाएगी 21। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है? इसका आंसर है भारत और म्यांमार के साथ। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनजीटी का पूरा नाम क्या है? एनजीटी की फुल फॉर्म होती है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका हमें एवरेज निकालना है। एवरेज फाइंड आउट करने के लिए सबका समेशन करना होगा और divided by number of terms जो हमें दे रखी है 10। इनको समेशन करेंगे तो आएगा 50 डिवाइडेड बाय 5, आंसर हो गया हमारा सी जो दे रखा है 5। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 इंटू 99, इसको हम लिख सकते हैं 99 का स्क्वायर, 99 स्क्वायर को लिख सकते हैं 100 माइनस 1 का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा हमारा 10,001 माइनस 200, ये होता है 9801।
आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा हुई थी? इसका आंसर है 1965। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हमें एक सीरीज दे रखी है, इसको कंप्लीट करना है। इस सीरीज को कंप्लीट करने के लिए पहले हमें पैटर्न चेक करना होगा। पैटर्न जो सीरीज का चल रहा है वो चल रहा है अल्टरनेटिवली प्लस सिक्स का। जैसा आप देख रहे हैं, अगर हम 64 में प्लस सिक्स करेंगे तो 70 हो जाएगा, 70 में प्लस सिक्स करेंगे तो 76 हो जाएगा और 76 में प्लस सिक्स करने पर 82 आ जाएगा। तो हमारा आंसर हुआ 64। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा डैश है अनुमानित, यह है हमारा 2.4%। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, verification of login name and password is for, इसका आंसर है ऑथेंटिकेटिंग द यूजर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि cot 52 degree equal to B है तो tan 38 degree equal to क्या होगा? इसे सॉल्व करने के लिए हमें पता है cot 90 minus theta equal to tan theta होता है, तो जब हम cot 90 माइनस 52 करेंगे इक्वल टू हो जाएगा tan 38 और tan 38 इक्वल टू हमारा बी हो जाएगा। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीना मोहन की पुत्री है जो मीना का एकमात्र दामाद है। मीना की केवल एक संतान है। किरण मीना की नातिन है। किरण बीना से किस प्रकार संबंधित है? जैसा आप साइड में देख रहे हैं, बीना के जो पिता है वो मोहन है और मोहन की शादी हुई है मीना की पुत्री से, और जो मीना की पुत्री की जो पुत्री है उसका नाम किरण है। तो इससे हमें पता चल गया बीना और किरण बहन बहन है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्थक शब्द बनाने के लिए अव्यवस्थित अक्षरों को पुनर्व्यवस्थित करें और असंगत को चुनें। ए को जब अरेंज करेंगे तो आएगा हमारा गोल्ड, बी को अरेंज करेंगे तो स्टोव, सी को अरेंज करेंगे तो ब्रॉन्ज, डी को अरेंज करेंगे तो आएगा सिल्वर। ए सी डी ये सभी हमारे मेटल्स हैं और बी इन सभी से अलग है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन और उनके कुछ निष्कर्ष नीचे दिए गए हैं। कथन दिया गया है, अपने प्रदर्शन के आधार पर राजेश को उसके कार्यालय में खराब मूल्यांकन मिला। निष्कर्ष दिए गए हैं दो, राजेश ने बढ़िया प्रदर्शन नहीं किया। सेकंड दिया गया है, राजेश का मूल्यांकन ठीक से नहीं किया गया। इसका आंसर है सी, राजेश का मूल्यांकन ठीक से नहीं किया गया और राजेश ने बढ़िया प्रदर्शन नहीं किया। ये दोनों ही निष्कर्ष यहां पर अनुसरण करते हैं। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज से संबंधित विषम कथन ज्ञात कीजिए।
सबसे लंबी भुजा सबसे बड़े कोण के विपरीत होती है, ये सही है। त्रिभुज का बाह्य कोण बराबर होता है सम्मुख आंतरिक कोणों के योग के, ये भी सही है। कोई दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है, ये भी सही है। एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्ग का योग होता है, ये गलत है, क्योंकि कर्ण का वर्ग बराबर होता है आधार के वर्ग के जमा लंब के वर्ग के। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि गणितीय चिन्ह डिवाइड का अर्थ मल्टीप्लाई, प्लस का अर्थ नेगेटिव, मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस और नेगेटिव का अर्थ डिवाइड हो तो ये हमें सॉल्व करना है। जैसा जैसा हमें ये बताया गया है यही साइन हमें यहाँ पर यूज करने होंगे। इसे अप्लाई करने के बाद हमारी इक्वेशन आती है 25 minus eighteen divide three plus seven into three. इसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा हमारा 46 minus six equal to forty, ये इसका आंसर है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर दें। ज्ञान और समझ एक दूसरे के पूरक हैं, जितना गहरा ज्ञान उतनी ज्यादा समझ। ज्ञान जागरूकता है, समझ जटिलताओं से निपटने के लिए आवश्यक है। निम्नलिखित में से कौन सा दिए गए कथन के अनुसार सत्य है? इसका आंसर है ज्ञान और समझ एक दूसरे के लिए संपूरक हैं। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वयस्क मानव का पूरा पाचन तंत्र यानी मुंह से गुदा तक डैश मीटर लंबा होता है। इसका आंसर है 9 मीटर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानकारी पर विचार करें और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दें। दिया गया है 75 विद्यार्थियों के समूह में 12 विद्यार्थियों को केवल बंद गोभी, 15 विद्यार्थियों को केवल फूल गोभी, 21 विद्यार्थियों को केवल गाजर, 12 विद्यार्थियों को गाजर तथा बंद गोभी दोनों, 13 विद्यार्थियों को केवल शिमला मिर्च और 2 विद्यार्थियों को शिमला मिर्च तथा फूल गोभी दोनों पसंद है। जैसा आप वेन डायग्राम में देख रहे हैं, ऊपर जो डायग्राम दिया गया है बंद गोभी और गाजर का है, नीचे वाला वेन डायग्राम शिमला मिर्च और फूल गोभी का है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, बंद गोभी पसंद ना करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या है। इसे फाइंड आउट करने के लिए हम पहले ये चेक कर लेंगे कि बंद गोभी पसंद करने वाले कितने परसेंट हैं। तो जैसा आप सर्कल देखेंगे बंद गोभी का, तो 12 ऐसे हैं जो केवल बंद गोभी पसंद करते हैं और 12 ऐसे हैं जो गाजर और बंद गोभी दोनों पसंद करते हैं। तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा हमारा 24। पसंद करने वाले हो गए चौबीस बटे पिछहत्तर गुना सौ। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 32%। ये हमारे आए हैं पसंद करने वाले। हमसे पूछा गया है पसंद ना करने वाले, तो हम 100 में से इसे माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ गया 68%। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, कितने विद्यार्थी केवल कोई एक सब्जी पसंद करते हैं। कोई एक सब्जी पसंद करने वाले हम चेक करेंगे जो इंटरसेक्शन को छोड़कर होंगे। तो हम इन सबको ऐड करेंगे 12, 21, 15 और 13। जब इन सबको ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 61। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाजर पसंद करने वाले और फूल गोभी पसंद करने वाले विद्यार्थियों का अंतर निकालना है। तो गाजर पसंद करने वाले गाजर का सर्कल देखेंगे, तो गाजर के सर्कल को जब ऐड करेंगे तो हमारा आएगा 33 और फूल गोभी के सर्कल को ऐड करेंगे तो आ जाएगा 17। इसमें सब्ट्रैक्ट किया तो आया हमारा 16 आंसर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई तथा एफ मिलकर एक कार्य को 10 दिनों में कर सकते हैं। यदि ई अकेला उसी कार्य को 30 दिनों में कर सकता है तो बताएं कि एफ अकेला उसी कार्य को कितने दिनों में कर सकता है। जैसा आप साइड में देख रहे हैं, ई और एफ साथ मिलकर 10 दिन में कर सकते हैं, ई अकेला 30 दिन में कर सकता है। तो हम पहले इसका एलसीएम फाइंड आउट कर लेंगे। एलसीएम आया 30। अब हम इसकी फाइंड आउट करेंगे एफिशिएंसी। एफिशिएंसी फाइंड आउट करने के लिए हम 30 को 10 से डिवाइड कर देंगे तो आया हमारा 3। नीचे हमने 30 को 30 से डिवाइड किया तो आंसर आया हमारा 1। तो हमें यहां से पता चल गया ई की एफिशिएंसी 1 है। टोटल एफिशिएंसी हमें 3 दे रखी थी, तो यहां से हमें पता चला कि एफ की एफिशिएंसी 2 होगी। टाइम निकालने के लिए फॉर्मूला होता है work divided by efficiency. Time निकालने के लिए हम वर्क को डिवाइड कर देंगे एफ की एफिशिएंसी से, तो 30 वर्क है और एफ की एफिशिएंसी है 2, तो हमारा आंसर आ गया 15 डेज। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का गुणनफल 24 तथा उनके वर्गों का योगफल 52 है, तो उनका योगफल ज्ञात कीजिए। तो हमें x इंटू वाई दे रखा है 24, x square plus y square दे रखा है 52, तो x plus y whole square formula use कर सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मूला होता है x square plus y square plus two x y. Value जब पुट करेंगे तो यहां से हमारा x प्लस वाई के होल स्क्वायर आ जाएगा 100 के बराबर, तो x प्लस वाई की वैल्यू हो गई 10। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर पड़ेगा? इसका आंसर है भार नहीं बदलेगा। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है। 9876 इसको पहले ऐड कर लेंगे 5431 से, ऐड करने पर आया 15,307 और लास्ट में 5,553 को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, आंसर आया हमारा 9,754। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु 10% की छूट पर 3600 रुपए में बेची गई, यदि छूट 15% हो तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। एमआरपी हम 100 रुपए मान लेंगे, उस पर 10% डिस्काउंट करेंगे तो हमारा आ गया 90 यूनिट। 90 यूनिट बराबर है 3600 के, एक यूनिट बराबर हो गई 40 के, तो हमें 85 यूनिट निकालनी है क्योंकि छूट 15% की दे रखी है। तो 85 यूनिट बराबर हो गई 40 गुना 85, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा हमारा 3400 रुपए।
आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? इसका आंसर है मध्य प्रदेश। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 किलो चीनी का मूल्य 6 किलो चावल के मूल्य के बराबर है। 10 किलो चीनी तथा 8 किलो चावल का मूल्य एक हजार चालीस रुपए है। 1 किलो चीनी का मूल्य ज्ञात कीजिए। इसे सॉल्व करने के लिए हम पहले एक रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे। 12 into S equal to six into R. S यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है शुगर को और आर रिप्रेजेंट कर रहा है राइस को। यहां से हमारा आर इक्वल टू आ गया टू एस। फिर हमारी एक इक्वेशन बनी ten into S plus eight into R equal to one thousand forty. यहां से हमने सॉल्व किया तो हमारा आया twenty six S equal to one thousand forty rupees. तो यहां से एस की वैल्यू हो गई हमारी 40। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह सौ पैंसठ में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या 29 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। जैसा आप साइड में देख रहे हैं, इसको इक्वेशन फॉर्म में लिखेंगे तो आएगा twenty nine Q equal to twelve hundred sixty five minus x. Twenty nine से डिवाइड करेंगे तो ये कंप्लीट कट हो जाएगा 43 पे। प्लस पहुंचेंगे हमारे eighteen by twenty nine minus x by twenty nine. यहां से हम x की वैल्यू 18 रखेंगे जिससे हमारा रिमाइंडर 0 हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा 18। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि हेल्थ केयर इज वेल्थ को 1372, हेल्थ नीड्स केयर को 417, ही नीड्स वेल्थ को 463 लिखा जाता है तो ही इज वेल्थ को क्या लिखा जाएगा? हमें तीन स्टेटमेंट दे रखी हैं, यहां से हमें ही का पता चल जाएगा कि ये 6 होगा क्योंकि 6 और किसी इक्वेशन में है ही नहीं। अब हम देखेंगे नीड्स दे रखा है सेकंड और थर्ड में, और सेकंड थर्ड में जो कॉमन है वो है 4। यहां से हमें पता चल गया नीड्स को 4 रिप्रेजेंट कर रहा है। फर्स्ट और थर्ड में वेल्थ कॉमन है, यहां से हमें पता चल गया कि वेल्थ रिप्रेजेंट कर रहा है 3 को। अब 1 और 7 फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन दोनों में कॉमन है, तो यहां से हमें पता चला कि इज हमारा रहेगा 2। तो क्वेश्चन में पूछा गया था ही इज वेल्थ को क्या लिखा जाएगा, तो ही रिप्रेजेंट कर रहा है 6 को, वेल्थ रिप्रेजेंट कर रहा है 3 को, इज रिप्रेजेंट कर रहा है 2 को। तो, तो हमें ऐसा ऑप्शन देखना है जिसमें 6 3 2 ये तीनों हो, तो इसका आंसर होगा ए। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर है मोतीलाल नेहरू। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 मदों का औसत 40 है, परंतु एक मद 50 के स्थान पर 25 लिखा गया था, वास्तविक माध्य ज्ञात कीजिए।
एक से पच्चीस का जब हम समेशन करेंगे तो हमारा आ जाएगा चालीस गुना पच्चीस इक्वल टू हजार। सही योग होगा हमारा हजार प्लस पचास माइनस पच्चीस, जो गलती से लिख दिया गया था वो उसमें से सब्ट्रैक्ट कर लिया, तो हमारा सही योग हो जाएगा एक हजार पच्चीस। हमें चाहिए सही औसत या जिसे वास्तविक माध्य भी कहेंगे। ये हो जाएगा हमारा एक हजार पच्चीस और जो हमारे मध्य थे वो पच्चीस ही रहेंगे, तो पच्चीस से जब इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा इकतालीस। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में दुश्मन की पनडुब्बियों को ट्रैक करने के लिए विकसित प्रौद्योगिकी कौन सी थी? इसका आंसर है सोनार। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड की राजधानी कौन सी है? इसका आंसर है कोहिमा। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो किसकी मुद्रा है? इसका आंसर है यूरोजोन की। आज का लास्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर वर्णांधता कलर ब्लाइंडनेस क्या है? इसका आंसर है यह एक अनुवांशिक प्रकृति है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को शेयर करें।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।